Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाने वाले हैं आलू भर के पराठे, या फिर आप इसे तलकर भी बना सकते हैं। तो आज जो मैं बताने वाली हूँ बहुत ही अलग तरीके से बताऊंगी, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और एंड तक वीडियो को देखिएगा कि कैसे इस रेसिपी को हम बनाते हैं। तो पहले आपको क्या कर लेना है कि देखिए आलू को इस तरीके से भुजिए के रूप में काट लेना है, या फिर भुजिए के रूप में काटें या फिर महीन बारीक इसे काट के इस तरीके से तैयार कर लिए। देखिए उसके बाद आपको ले लेना है बारीक कटी हुई हरी मिर्च, अदरक और यहाँ पर धनिया पत्ता बारीक कटी हुई, और यहाँ पर थोड़ा सा हमें मटर ले लेना है। तो चलते हैं अब आगे के प्रोसेस में। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है ना कि सरसों के तेल में आपको मटर को तल कर निकाल लेना है अच्छे से। देखिए ज़्यादा नहीं, बस तीन से चार मिनट के लिए आपको इस तरीके से तल लेना है और इसे कटोरी में हमें वापस निकाल लेना है। साथ ही देखिए यहाँ पर हरी मिर्च और अदरक जो हमने बारीक काट कर रखा था, इसे भी आपको क्या करना है कि दो मिनट के लिए इस तरीके से भून लेना है तेल में और फिर इसे आपको निकाल लेना है। देखिए फिर आपको क्या करना है कि जो भुजिया आपने काट कर रखा है उसे आपको इसमें डाल देना है। ये देखिए, और डालकर हमें क्या करना है कि अच्छे तरीके से इसे हमें भून लेना है। तो हम इसे ढक ढक कर पाँच से छः मिनट के लिए भूनेंगे। यहाँ पर फ्लेम को हाई कर देना है शुरू में, और फिर जब ये पकने लगेगी थोड़ी सी, तब यहाँ पर बीच में हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। और देखिए तीन से चार मिनट के बाद आपको यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक डाल देना है, ऐड कर देना है यहीं पर, और अच्छे तरीके से इसे हमें पहले भून लेना है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है आपको कि फ्लेम को यहाँ पर हाई रखना है शुरू में। और ये देखिए पाँच से छः मिनट के बाद देखिए कढ़ाई में इस तरीके से चिपकने लगेगी, तो कोई बात नहीं, इससे कोई भी दिक्कत नहीं है। और देखिए यहाँ पर आप कोई भी ब्रांड का मीट मसाला पाउडर आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप एक चम्मच भर कर मीट मसाला पाउडर ऐड करें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और देखिए बारीक कटी हुई धनिया पत्ती इसमें हमें ऐड कर देना है, ये देखिए। और देखिए जब अच्छे तरीके से पक जाए ये देखिए, तो आपको क्या करना है कि इसे प्लेट में निकाल कर या तो आप इसे सिलबट्टे पर पीस लें या फिर आप इसे मिक्सी ग्राइंडर जार में पीस लें। बहुत ही महीन और बारीक हमें इसे तैयार कर लेना है, ये देखिए। और यहाँ पर देखिए जो मटर हमने तल कर रखा था उसे भी आपको पीस लेना है इस तरीके से। अब दोनों को अच्छे तरीके से हमें मिश्रण को मिला देना है। तो फ्रेंड्स ये जो हम आलू का पराठा बना रहे हैं तो बहुत ही अलग तरीके से, इस तरीके से आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें, बहुत ही अच्छी बनेगी। और ये देखिए हमारा जो स्टफिंग है बिल्कुल रेडी है। यहाँ पर आप आपको क्या करना है कि बस भर भर के स्टफिंग आपको डालना है। और ये देखिए जितना आप भर सके उतना भर कर आप डालें और अच्छे तरीके से इसका मुंह बंद कर दें। और बस अगर आपको इसे बेल कर बनाना है तवा पर तो आप इसे बेल लें, अगर नहीं तो आप क्या करें कि इसे तल लें। ये देखिए तो बस आपको क्या करना है कि इसे दो से तीन बार पलटना है और इसे गोल्डन ब्राउन कर लेना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर आपने आलू के पराठे को बनाकर तैयार नहीं किया है, कभी बनाकर ट्राई नहीं किया है, तो प्लीज़ इस रेसिपी को इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें। यकीन मानिए बहुत ही अच्छी बनती है, खाने में स्वादिष्ट, और जब आप इसे बनाएंगे तब आपको खुद ही पता चल जाएगा। ये देखिए, और हाँ, इसे मैं आपको तोड़ कर भी दिखाऊंगी कि इसके अंदर का जो स्टफिंग है चारों तरफ से बिल्कुल प्रॉपर मात्रा में गई है। ये देखिए, तो बिल्कुल ऐसे ही आपको तैयार करना है। तो अभी ये थोड़ा सा गर्म है। ये देखिए, ये देखिए बहुत ही अच्छी, और देखिए चारों तरफ बिल्कुल परफेक्ट मात्रा में गई है। तो इस तरीके से जब आप बनाएंगे तो कहीं से भी आपके पराठे नहीं फटेंगे और ना ही कुछ होंगे, तो बिल्कुल अच्छे तरीके से बनकर तैयार होगी। तो इस तरीके से आप बनाकर ज़रूर ट्राई करें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।